नमो नारायण। महाभारत भाग तीन। शांतनु सत्यवती विवाह की क्या शर्तें थी जिससे राजकुमार देवव्रत भीष्म बना। शांतनु और सत्यवती का मिलन। दोनों पिता पुत्र आनंदपूर्वक रह रहे थे। चार वर्ष बीत गया। एक दिन राजा शांतनु यमुना नहीं के निकटवर्ती वन में गए। वहां उन्हें एक अद्भुत सुगंध का अनुभव हुआ। इसके स्रोत का पता लगाने के लिए वे आगे बढ़े। उन्हें एक मल्लाह कन्या दिखाई दी जो अनुपम रूपवती तो थी ही, उसके शरीर से एक अद्भुत सुगंध आती थी। पूछने पर उस कन्या ने अपने को निषाद राजा दाशराज की कन्या सत्यवती बताया, जो अपनी पिता की आज्ञा से धर्मार्थ नाव चलाती थी। सत्यवती के अन्य नाम काली, मत्स्यगंधा, योजनगंधा भी थे। सत्यवती के पिता विवाह के लिए शर्त रखना। उस कन्या की सहमति से शांतनु ने उसके पिता निषादराज से कन्या से विवाह करने की इच्छा प्रकट किया। इस पर निषादराज ने कहा, अगर आप इस कन्या को अपनी धर्मपत्नी बनाने के लिए मुझसे मांग रहे हैं तो सत्य को साक्षी रखकर मेरी इच्छा को पूर्ण करने की प्रतिज्ञा कीजिए, क्योंकि आप सत्यवादी हैं। लेकिन राजा इच्छा को सुने बिना उसे पूर्ण करने की प्रतिज्ञा लेने के लिए तैयार नहीं हुए। तब निषादराज ने अपनी इच्छा बताई, इस कन्या के गर्भ से जो पुत्र उत्पन्न होगा, आपके बाद उसी का राजा के पद पर अभिषेक किया जाए, अन्य किसी राजकुमार का नहीं। पर राजा शांतनु ऐसा वर देने के लिए तैयार नहीं हुए। राजकुमार देवव्रत का पिता की चिंता का कारण जानना। कन्या के पिता की शर्त के कारण शांतनु यद्यपि कन्या का वरण किए ही लौट आए, पर उस कन्या का चिंतन उनके मन से नहीं निकला। उनकी इस उदासी को उनके पुत्र देवव्रत ने भांप लिया। राजा ने शांतनु ने देवव्रत से उस कन्या के विषय में नहीं कहा, केवल इतना कहा कि यद्यपि उनका पुत्र देवव्रत अकेले सौ पुत्रों के बराबर था, लेकिन अगर किसी कारण से उस पर अगर कोई विपत्ति आ जाएगी तो उनके वंश परंपरा का अंत हो जाएगा, क्योंकि वह उनके अकेले पुत्र थे। पिता की चिंता का कारण सुनकर पिता के परम हितैषी बूढ़े मंत्री के पास गए और उनसे पिता के शोक के वास्तविक कारण के विषय में पूछा। इस पर मंत्री ने बताया कि महाराज एक कन्या से विवाह करना चाहते थे। तब वे पिता के सारथी से मिले और उनसे उस कन्या के विषय में पूछा। सारथी ने निषाद कन्या और उसके पिता की शर्त के विषय में बताया। देवव्रत का सत्यवती के पिता से मिलना। इस पर राजकुमार देवव्रत कुछ बूढ़े क्षत्रियों के साथ निषादराज के यहाँ गए और उनसे अपने पिता के लिए उनकी कन्या को मांगा। निषादराज दाशराज ने अपनी शर्त दोहरा दिया। साथ ही उसने अपनी कन्या के जन्म का वृतांत भी सुनाया और बताया कि वह वास्तव में निषाद वंश की नहीं बल्कि आर्य वंश के राजा की संतान थी और उसके वंश और गुणों के अनुरूप शांतनु ही योग्य पति होते।
सत्यवती वास्तव में चेदिराज वसु की पुत्री थी जिसका पालन पोषण निषाद राज ने किया था। राजकुमार देवव्रत का भीष्म बनना। राजकुमार देवव्रत ने सभी लोगों के समक्ष ये प्रतिज्ञा की कि निषाद कन्या सत्यवती के गर्भ से उत्पन्न पुत्र ही हमारा राजा होगा। परंतु दाशराज ने ये संदेह प्रकट किया कि देवव्रत की अपनी प्रतिज्ञा पर अटल रहने का उन्हें पूर्ण विश्वास था, लेकिन हो सकता था उनके पुत्र उनकी प्रतिज्ञा का पालन नहीं करते। इस पर राजकुमार देवव्रत ने इससे भी कठोर प्रतिज्ञा की कि राज्य तो मैंने पहले ही छोड़ दिया है, अब संतान के लिए भी अटल निश्चय कर रहा हूँ। आज से मेरा आजीवन अखंड ब्रह्मचर्य व्रत चलता रहेगा। मेरे पुत्र न होने पर भी स्वर्ग में मुझे अक्षय लोक प्राप्त होंगे। देवव्रत की यह कठोर प्रतिज्ञा सुनकर निषादराज के रोंगटे खड़े हो गए। उन्होंने तुरंत कहा, मैं ये कन्या आपके पिता के लिए अवश्य देता हूँ। उस समय अंतरिक्ष में उपस्थित देवता, अप्सरा और ऋषिगण फूलों की वर्षा करने लगे और बोल उठे, ये भयंकर प्रतिज्ञा करने वाले राजकुमार भीष्म हैं, अर्थात भीष्म नाम से इनकी ख्याति होती। उपस्थित लोगों ने भी इसका समर्थन किया। इसके बाद राजकुमार देवव्रत भीष्म कहलाने लगे। भीष्म को इच्छा मृत्यु का वरदान। इसके बाद राजकुमार भीष्म उस कन्या सत्यवती को लेकर अपनी राजधानी हस्तिनापुर आ गए और उन्हें अपने पिता शांतनु को सौंप दिया। इस समस्त वृतांत को सुनकर शांतनु ने प्रसन्न होकर भीष्म को स्वच्छंद मृत्यु, इच्छा मृत्यु का वरदान दिया।